HIMANSHU और आप देख रहे हैं टारगेट विथ HIMANSHU. उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की नियुक्ति के उपरांत अब सभी शिक्षकों के वेतन आदेश हुए हैं कि सभी को शपथ पत्र के आधार पर वेतन दे दिया जाए। जो शासनादेश जारी हुआ है उसमें स्नातक और बीएड के बारे में स्पष्ट जिक्र तो किया गया है, लेकिन दसवीं एवं बारहवीं का जिक्र नहीं किया गया है। ऐसे में कुछ जिलों में अभी संदेह की स्थिति बनी हुई है और कुछ जिलों में यह अभी जानकारी मिल रही है कि जिन अभ्यर्थियों का हाई स्कूल इंटर 2003 के पूर्व का है, उनके लिए समस्या हो सकती है। फिलहाल इस दिशा में शासन की ओर से जो आदेश जारी हुआ है उसमें स्पष्ट जिक्र नहीं है कि जिनका हाई स्कूल और इंटर का ऑफलाइन वेरिफिकेशन नहीं हो पाया है उनकी क्या स्थिति है। लेकिन एक बड़ा प्रश्न ये है कि अगर किसी ज़िले में अभी छः महीने सात महीने बीत जाने के बाद भी दसवीं और बारहवीं का जो कि उत्तर प्रदेश बोर्ड ही है सत्यापन नहीं हो सका तो उसका जिम्मेदार कौन है? ऐसा क्यों हुआ कि सात महीने बीत जाने के बावजूद भी दसवीं और बारहवीं का सत्यापन नहीं हो सका? क्या एक एक साल दो दो साल में सत्यापन होंगे? लेकिन एक बड़ा प्रश्न यह है क्योंकि शासन की गाइडलाइन में इसका जिक्र नहीं है। ऐसे में अब किसी भी बीएसए के द्वारा यह प्रश्न शासन से पूछा जा सकता है अगर इस समस्या का हल करना चाहें तो। इसमें शासन को एक पत्र लिखकर पूछा जाएगा कि स्नातक और बीएड तो फिलहाल शपथ के आधार पर वेरीफाई कर दिया जा रहा है, लेकिन जिन अभ्यर्थियों का हाई स्कूल और इंटर का वेरिफिकेशन नहीं हुआ है उस दिशा में या उनका क्या किया जाए, और जब शासन की ओर से स्पष्ट गाइडलाइन उसके संबंध में आएगी तभी किसी नतीजे पर आप पहुँच सकते हैं। ऐसे में जिन अभ्यर्थियों का हाई स्कूल या इंटर 2003 के पूर्व का है उनके लिए अभी फिलहाल संदेह की स्थिति है, कुछ भी हाँ या ना आप नहीं कर सकते हैं। फिलहाल इंतजार करिए कि बीएसए की ओर से एक पत्र शासन को लिखा जाए, किसी भी एक बीएसए के द्वारा अगर लिख दिया जा रहा है, इसमें स्पष्ट शासन से मतलब राय मांगी जाए कि क्या किया जाए ऐसे अभ्यर्थियों का, और जब इसको स्पष्ट कर देगा शासन उसके बाद जो भी अभ्यर्थी हैं जो हाई स्कूल इंटर पास कर चुके हैं 2003 के पूर्व के, उनका भी शपथ पत्र के आधार पर सत्यापन हो जाएगा। फिलहाल आप जान रहे हैं कि जो शपथ पत्र आपको जारी अभी हुआ है फिलहाल प्रारूप है वो हाई स्कूल या इंटर का उसमें जिक्र नहीं है, और उसमें स्नातक और बीएड के प्रशिक्षण सत्यापन के ही वजह से समस्याएँ अभ्यर्थियों के मन में है, दुविधा है। कुछ जिलों में ये बात भी सामने आ रही है, अखबारों में भी ये सूचना दी जा रही है कि जिनका सत्यापन हाई स्कूल, जिनका 2003 के पूर्व का हाई स्कूल इंटर है उनका किस प्रकार से वेतन निर्गत हो, इसमें कोई स्पष्टीकरण नहीं हो पा रहा है। ऐसे में फिलहाल इंतजार करिए और अधिकतर जिलों में अब कार्रवाई शुरू कर दी गई है। जिनका 2003 के बाद का है वो शपथ पत्र जमा करें। कुछ जिलों में आपने देखा है कि बीएसए ऑफिस में जमा हो रहा है, कुछ जगह खंड शिक्षा अधिकारी कार्यालय पर जमा हो रहा है। अब आप अपने ज़िले के नोटिफिकेशन को आप पढ़ सकते हैं। फिलहाल के लिए यही महत्वपूर्ण अपडेट देनी थी कि 2003 के बाद वालों का फ़िलहाल के लिए कंफर्म हो चुका है और उनके ज़िले में जमा हो रहा है शपथ पत्र और नियुक्ति पत्र की छाया प्रति आप लेकर, और भी महत्वपूर्ण जो भी मतलब चीज़ें बीएसए के द्वारा मांगी जा रही हैं उसको लेकर आप जमा कर लें। ठीक है, धन्यवाद।